बेलकम टू टाइगे विदेसेस दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फूट कार्पोरेशन आफ इंडिया की फीअप सी आई एजी थी वेगन सी आई थी केटेगरी थर्ड की उसका डाकॉमिन वेरिफिकेशन किस डेट से स्टार्ट होने वाला है नार्थ जोन में टोटल कितने चातर डाकॉमिन वेरिफिकेशन के लिए बुलाए जाएंगे और सबसे ज़्यादा अच्छातों जो है डेली से बुलाए गये फिर उत्तव प्देश में किस श्टेट से कितने चातर बुलाए गये हैं मतलब नॉर्थ जोन में तो इसके बार में पूरी जनकरी दी जाएगी वीडियो को लाज तक पूरा देखे पूरी वाज समय जाएगी तो चलिए सुरक होता है तो मैंने अपने टेलिग्राम चैनल पर पहले ही कल परसों में डाल दिया था कि आपका डाकुमिन वेरिफिकेशन जो है वो 15.6.2023 से स्टार्ट हो रहा है 23.6.2023 तक चलेगा ठीक है यह अभी ऑफिसियल नोटिस नहीं आया है यह अपडेट बता रहा हूं आप लोगों को यह नाथ जोन का डाकुमिन वेरिफिकेशन और मैंने टेलिग्राम पर जो डाला था वो इस्ट जोन का था तो यहाँ पर जो नाथ जोन का है वो भी आप ल वेकंसी आई थी आपकी फेज 2 का भी रिजल्ट आया है मैंने बोला था टाइम नहीं मिलेगा और आपका देखिए 15 तारिक से ही डाकुमेंट वेरिफिकेशन लगा दिया गया है आप लोग डाकुमेंट्स तयार करके रखिए और डाकुमेंट वेरिफिकेशन में पार्टि पंजाब के 213 राजस्थान के 321 उत्तर प्रदेश के 458 ठीक है और उत्तराखंड के 118 तो डेलही में सबसे ज़्यादा है ये 558 है और उत्तर प्रदेश के सिर्फ 458 है तो दूसरे नमबर पे उत्तर प्रदेश है सिर्फ जो डाकुमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है जितने चात्रों को बहुएं यहाँ पे 458 उत्तर प्रदेश से ठीक है तो यहाँ पे आप लोग अगर इनका टोटल करेंगे तो जितनी वेकंसी थी उसका लगवक तीन गुना बैठता है जाके तो 600 कुछ वेकंसी थी और उसका यहाँ पे तीन गुना ये चात्र शजवतनी थी ये ठीक है तो आप लोगों को वेस्टाव़लग जो भी टैक्मेंट डिक्मेंट वरिफिकेशन में जा रहे हैं अच्छी से डिकावरिफिकेशन करा है उसके बाद आप लोगों को जो विएको हैनल थी निढ़ाएंगी और championshipरेंगे च्शका पूरन बिजिन क बुस अब से गोले देनमस